हाँ स्टूडेंट्स बेटा मैं ये यूजेस के कुछ टॉपिक्स थे, मैं इनकी बात कर रहा था, ठीक है। तो ये भी देखने हैं आपने, ये पढ़ लेने हैं बेटा, ठीक है। मैं बता देता हूँ, ये है आपका पेज नंबर 376 पे है समरी, जो एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड खत्म हो रहा है ना चैप्टर, इसके बाद एक्सरसाइज क्वेश्चन वहाँ पे है लास्ट में, ये 12.10 टॉपिक है, ये क्वेश्चंस भी देख लो इनके आसपास, ठीक है। तो चलो देखो यूजेस ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड्स का टॉपिक है, तो इसमें यूजेस बता रहा है, ठीक है। क्या है, methanoic acid is used in rubber, textiles, dyeing, leather industries. ऐसे एक दो यूज़ याद कर लेने हैं बस, ठीक है, कि मिथेनोइक एसिड कहाँ यूज़ हो रहा है, रबर इंडस्ट्री में, लेदर इंडस्ट्री में, इस तरह से। अच्छा, ethanoic acid is used as solvent and as vinegar in food industry. Vinegar का तो आपने टेंथ क्लास में भी पढ़ा है इथेनोइक एसिड को लेकर, तो वो आ गया, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट कह रहा है hexane dioic acid is used for the manufacture of nylon 66। अब ये पहले पॉलीमर चैप्टर था आपके सिलेबस में, मैंने करवा भी दिया था आपको, फिर वो अब हट गया, तो चलो वहाँ पे भी आता था ये, पर चलो यूज़ है तो यूज़ याद रखना है, ठीक है। कई बार बेटा क्या होता है वन मार्क्स में इस तरह का ही कुछ पूछ ले तो नंबर कट जाते हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों को पढ़ लें आपने। अच्छा, फिर कहता है एस्टर्स ऑफ बेंजोइक एसिड जो होते हैं आर यूज्ड इन परफ्यूमरी, मतलब परफ्यूम वगैरह बनते हैं ना वहाँ पे। और एक ये बड़ा इंपॉर्टेंट है बेटा, ये इसके ज़्यादा ऑप्शन होती है सोडियम बेंजोएट वाली पूछने की, कि sodium benzoate is used as a food preservative, ठीक है। इसको कैसे भी पूछ सकता है, वो पूछ सकता है कि कोई ऐसे कार्बोक्सिलिक एसिड का नाम बताओ जो, अ, म, अ, जो, जो as a food preservative use होता है, तो आप बेंजोइक एसिड बोल सकते हो, ठीक है। एसिड बोलेगा तो बेंजोइक एसिड बोल देना, पर सॉल्ट बोलेगा तो सोडियम बेंजोएट। वैसे वो नाम ही पूछेगा सीधा कि कौन सा, अ, ऐसा सॉल्ट है कार्बोक्सिलिक एसिड का जो as a food preservative use होता है, तो सोडियम, या नाम दे देगा कि सोडियम बेंजोएट का क्या यूज़ होता है वो बताओ, तो इस तरह से। अच्छा, higher fatty acids, higher fatty acids का मतलब जिनमें नंबर ऑफ कार्बन एटम्स 12 या उससे ज़्यादा हों, are used for the manufacture of soaps and detergent. तो ये तो सोप डिटर्जेंट का जब जब टॉपिक पढ़ाया तब बताया भी है कि higher fatty acid word use होता है वहाँ पे, मतलब जिनमें नंबर ऑफ कार्बन एटम्स ज़्यादा होते हैं। तो ये थोड़ा पढ़ना है बेटा, ठीक है। नेक्स्ट चलो देखो, <clears throat> हाँ नेक्स्ट इसी चैप्टर में ना पीछे आओगे आपको ये वाले जो क्वेश्चंस करवाए हैं, इन्हीं क्वेश्चंस में देखना, मैं पेज नंबर 365 है, तो इसमें ये uses of aldehydes and ketones का टॉपिक है, ठीक है। इसको भी देखना है, ज-, जो अंडरलाइन करवाया बस वो देखना है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट है जो शुरू वाली लाइन ही है, पहली लाइन जो है सबसे इंपॉर्टेंट ये है इसमें कि formaldehyde is well known as formalin. Formalin क्या है, 40% सॉल्यूशन है। किस कहाँ यूज़ होता है, use to preserve biological specimen, मतलब बायो लैब में जो वो, अ, अ, ग्लास बीकर्स में बंद करके, अ, रख लेते हैं ना कुछ जानवरों को, तो उनको वो एक लिक्विड से में डुबो के रखते हैं, ठीक है। तो वो जो लिक्विड होता है वो क्या है, फॉर्मेलिन, ठीक है, जिससे क्या होता है वो उन पे मतलब बायोडिग्रेडेशन उनकी शुरू नहीं होती, बैक्टीरिया काम नहीं करता, ख़राब नहीं होते, यानी वो सिंपल बात में, तो वो फॉर्मेलिन सॉल्यूशन होता है, ठीक है। अब फॉर्मेलिन क्या होता है, फोर्टी परसेंट सॉल्यूशन है फॉर्मेल्डिहाइड का, मतलब फोर्टी परसेंट फॉर्मेल्डिहाइड बाकी वाटर, ये होता है। तो ये ध्यान रखना, ठीक है। फॉर्मेलिन पूछा भी गया है बेटा एक बार एग्जाम में, फॉर्मेलिन क्या होता है, तो आपने बताना क्या है, आपने बताना है it is forty percent solution of formaldehyde use to preserve biological specimens, ये बताना है आपने, ठीक है। अच्छा चलिए आगे चलते हैं। हाँ, साथ में ये इसी एंड टू प्रिपेयर, मतलब ये फॉर्मेल्डिहाइड के यूज़ बता रहा है, एंड टू प्रिपेयर बैकेलाइट। अब ये भी वही बात हो गई, पॉलीमर चैप्टर में ये भी बताया था, पर अब है नहीं सिलेबस में, चलो ऐसे ही पढ़ लेना। Urea form and other simple याद रख लेना, एंड पॉलीमर्स बनाने में यूज़ होता है, ऐसे भी कर, कर लेना। Acetaldehyde is used primarily as a starting material in the manufacture of acetic acid, ठीक है। एसिटल्डिहाइड कहाँ यूज़ होता है, एसिटिक एसिड बनाने में। पॉलीमर्स एंड ड्रग्स, ऐसे एक दो याद कर लेने। बेंजल्डिहाइड पे आ जाओ, benzaldehyde is used in perfumery and dye industries, ठीक है। फिर आ गया many aldehydes and ketones, for example butyraldehyde, vanillin, acetophenone, camphor are well known for their odours and flavours. एक दो याद कर लेना, जैसे कैम्फर कपूर जो होता है वो पता ही है आपको, वैनिलिन वैनिला फ्लेवर बोलते हैं ना आइसक्रीम, ठीक है, तो उस तरह से एसिटोफिनोन, ये एक तो याद कर लेना, ये परफ्यूम इंडस्ट्रीज में यूज़ हो जाते हैं। अच्छा, इसके बाद बेटा एक अल्कोहल चैप्टर जो मैंने कराया था ना, मेरे, मैंने दिमाग में रखा भी था कि लास्ट में बताऊंगा, फिर माइंड से स्किप कर गया, पर मैंने दोबारा देखा तो मेरे को ध्यान आ गया। ये एक चीज़ बतानी है बेटा, ठीक है, ये नोट्स में नहीं आई है, ये एनसीईआरटी बुक में है, और ये मेथड जो है, ये वैसे तो मेथड करवा चुका हूँ मैं तुम्हें, सी डब्ल्यू जी अल्कोहल वाला मेथड है ना, कितनी बार रिपीट करवाया है, उसी मेथड, वही मेथड है ये, लेकिन ये मैंने नोट्स पे नहीं बताई थी क्योंकि मैं उस टाइम ये चाहता था कि आप पहले बेसिक काम करना सीख जाओ, मतलब सी मतलब कार्बोनिल, डब्ल्यू मतलब वाटर, जी मतलब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, इनको तीनों को जोड़ते कैसे और इनसे अल्कोहल कैसे बनाते हैं वो सीख जाओ। तो अब लेकिन एक पॉइंट और सीखना है उसमें, आसान लगेगा अब आपको, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो वो क्या है पॉइंट, वो ये पॉइंट है बेटा कि इसमें क्या बताता है, इसमें ये बताता है कि जो कार्बोनिल ग्रुप होता है ना, एक सेकंड बेटा, हाँ ये कार्बोनिल ग्रुप होता है ना, ये जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्ट करता है तो ये एक अडक्ट बनेगा, ठीक है। अब ये क्या चीज़ है, कुछ नहीं है, मैं बता देता हूँ आसानी से। देखो एक सेकंड, हाँ ये लो, कार्बोनिल आ गया, ये ओ पे नेगेटिव चार्ज है, सी पे पॉजिटिव, ये तो आपको समझ आ रहा है बेटा, ठीक है। अच्छा इसके बाद इधर आ जाओ, R M G F, R M G X में मैंने आर एम जी एक्स यानी ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में हमेशा बोला है यहाँ से बॉन्ड तोड़नी है, और बॉन्ड जब टूटेगी एम जी पे पॉजिटिव और आर पे नेगेटिव, are मतलब जो भी हो, benzene ring, C H three कुछ भी हो, ये नेगेटिव ही बनेगा, ठीक है।
तो अब अगली बात करते हैं, ये तो सम, इतना तो लग गया पता आपको। नेगेटिव पॉजिटिव पे अटैक करेगा, पॉजिटिव नेगेटिव से जुड़ेगा, सिंपल ऐसे कह लो। तो ये आर नेगेटिव जो है, हमेशा अटैक नेगेटिव टू पॉजिटिव दिखाना होता है पर, ठीक है। तो ये आर नेगेटिव जो है ये कार्बन पॉजिटिव पे अटैक करेगा, और जब ये कार्बन पॉजिटिव पे अटैक करेगा तो ये डबल बॉन्ड पाई इलेक्ट्रॉन्स वो ओ पे आना शुरू हो जाएँगे, जैसे ये दिखा दिए मैंने और बुक में भी दिखाया हुआ है उसी तरह से। तो आर जुड़ गया सी से, ठीक है। ये देखो आर किससे जुड़ गया, आगे देखो इधर अडक्ट, जिसके नीचे ये जो वर्ड लिखा है अडक्ट, ये अडक्ट वर्ड भी याद रखना है, यही यही सिखाना है था के लिए तो मैंने तुम्हें ये दोबारा बता रहा हूँ कि इसको तुम्हें याद रखना है अडक्ट। एक बार एग्जाम में ही क्वेश्चन ये आया था कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन करो कार्बोनिल ग्रुप से और अडक्ट बनाओ, तो बच्चों को कईयों को अडक्ट अगर पता ना लगे तो फिर वो कैसे उन्हें लगे अडक्ट क्या चीज़ है, तो ये याद रखना है अडक्ट वर्ड, ठीक है। तो आर किससे जुड़ेगा बेटा, सी से, तो ये जुड़ गया सी से। अब ये दो बॉन्ड्स मतलब यहाँ पे कुछ भी लगा है, एच लगा है, सी एस थ्री लगा है, सी टू, कुछ भी, वो सेम एज it is चलते रहेंगे, ठीक है। आगे डबल बॉन्ड थी, इधर देखो रिएक्टेंट में ये डबल थी, अब एक बॉन्ड तो ओ ने ले ली तो सिंगल रह गई, ये सिंगल आ गई। अच्छा इलेक्ट्रॉन ओ ने लिए तो ओ पे चार्ज नेगेटिव आ गया, और नेगेटिव से कौन जुड़ेगा, पॉजिटिव, यानी एम जी एक्सिस से जुड़ गया। तो ये जो चीज़ बनी ना, ये स्क्वायर ब्रैकेट में लिखनी है आपने एक तो, जैसे ये लिखी हुई है, ये देखो स्क्वायर ब्रैकेट में, और इसको अडक्ट कहते हैं, ये अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है। रिएक्शन तो आसान है बेटा, रिएक्शन ये आर नेगेटिव है, सी पे अटैक करेगा क्योंकि सी पॉजिटिव है, ये इलेक्ट्रॉन ओ पे चल जाएँगे, ओ पे नेगेटिव आ जाएगा, नेगेटिव से ये एम जी एक्स पॉजिटिव जुड़ जाएगा, सिंपल है। पर ये याद रखना है, ये क्या बना, अडक्ट। अच्छा, इसके बाद इसकी हाइड्रोलिसिस कर दी, जो अडक्ट बना उसकी क्या कर दी हमने, हाइड्रोलिसिस कर दी। तो अडक्ट की अगर हाइड्रोलिसिस कर दी तो आसान है, वाटर, वाटर मैंने कई बार समझा दिया आपको, एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव। अब वही बात है, पॉजिटिव नेगेटिव से जुड़ जाएगा, तो ये एम जी एक्स पॉजिटिव किसको ले जाएगा, ओ एच नेगेटिव को ले जाएगा, एम जी ओ एच और एक्स निकल गया, तो एम जी एक्स पॉजिटिव की जगह एच पॉजिटिव आ गया, तो ये ओ एच बन गया, अल्कोहल बन गया। बस ये करके दिखाना है आपने, ठीक है। तो ये रिएक्शन है बेटा। और इसमें एक ये लाइन नोट कर लेना, ये ऊपर वाली, ये कौन से पेज पे है ये भी मैं बता, ये प्रिपरेशन का मेथड है आपका, प्रिपरेशन ऑफ अल्कोहल्स में जाओगे ना आप, 323 पेज पे है ये, पेज नंबर 323 पे, ये थर्ड मेथड है, ऊपर लिखा हुआ है ये थर्ड मेथड, एक सेकेंड, ये third method from Grignard reagent, preparation का मेथड है ये, ठीक है। तो ये है। अच्छा, इसमें ये लाइन भी ऐड अंडरलाइन कर लेना जो मैंने मार्क करी हुई है, the first step of the reaction is nucleophilic addition reaction of Grignard reagent to the carbonyl group, ठीक है। कार्बोनिल ग्रुप जो होते हैं एल्डिहाइड कीटोन, ये तो कई बार तो बोल दिया अब मैंने, इनमें न्यूक्लियोफिलिक एडिशन ही रिएक्शन होती है। तो वही हुआ, कहता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की एडिशन हो गई, nucleophilic addition reaction to form an adduct. ये अडक्ट वर्ड मैं बार बार कह रहा हूँ, इसको याद रखना बस, ठीक है। और फिर हाइड्रोलिसिस कर दी तो अल्कोहल बन गया। तो ये है, ये वही ट्रिक है जिसको मैं सी डब्ल्यू जी अल्कोहल कहता हूँ। सी क्या होता था, सी होता था कार्बोनिल यानी एल्डिहाइड कीटोन, डब्ल्यू क्या होता था वाटर, जी होता था ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, अल्कोहल बना दो ये कहता था मैं। और उसको भी चलो मैं याद दिला देता हूँ। मैं ये कहता था कार्बोनिल कंप्लीट जाता है, तो ये देखो कार्बोनिल कंप्लीट ही तो गया है, ये ये सी ऐसे कैसा आ गया, ओ ऐसे कैसा आ गया, ये इतना तो सेम आ गया। फिर मैं कहता था वाटर से एच आता है और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से ये एक आर पार्ट जो होता है ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से आता है, तो वैसे ही तो हुआ है ये, तो ये चीज़ है बेटा। और इसमें ये खैर ये नोट्स में भी था, पर मैंने ऐसे ही मैंने कहा चल दोबारा रिपीट हो जाएगा तुम्हारा। नोट्स में भी बताया जब ये C W G alcohol method बताया है, तो ये याद रखने वाला पॉइंट भी होता है कि अगर इस मेथड में हम मीथेनल यूज़ करें, ठीक है, एल्डिहाइड में कौन यूज़ करें, मीथेनल, तो प्राइमरी अल्कोहल बनता है। अगर कोई और एल्डिहाइड यूज़ करें तो सेकेंडरी अल्कोहल बनता है, और कीटोन यूज़ करें तो टर्शियरी अल्कोहल बनते हैं। तो ये ध्यान रखनी है आपने बात, ठीक है, तो इसको नोट कर लेना। तो ये बेटा आपका कंप्लीट होता है। अल्कोहल चैप्टर में भी ये टॉपिक एक मेरे माइंड में काफ़ी दिनों से परेशान कर रहा था कि ये छूट गया छूट गया, तो चलो ये भी हो गया। और एल्डिहाइड कीटोन भी पूरा एक एक चीज़ मैंने बता दी है आपको, ठीक है। तो अब इसको अच्छे से तैयार कर लो, और संडे को टेस्ट होगा तो संडे को अच्छे से तैयारी करो। और काफ़ी बच्चे बोल रहे हैं कि सर थोड़ा ज़्यादा हो गया, तो चलो थोड़ा टाइम दे दो पढ़ने के लिए। तो मैं देखता हूँ एक बार ना बात करता हूँ प्रिंसिपल सर से कि टाइम जो है वो आगे कर देंगे टेस्ट का, ठीक है, ताकि उस दिन संडे को सुबह शाम के टाइम कर लेंगे टेस्ट, तो आपको मिल जाएगा टाइम, ठीक है। और अगर कोई एक मेरे को आप टाइम भी थोड़ा सजेस्ट कर दो शाम का, तो और भी बेटर हो जाएगा, मेरे लिए आसान हो जाएगा, ठीक है। जिससे अगर किसी को लगे कि ये टाइम पाँच से छः या छः से सात जो भी हो, तो उस तरह से कर लेंगे। क्योंकि कुछ बच्चे कंटिन्यूसली फ़ोन करें सर टाइम दे दो थोड़ा पढ़ने को, दो यूनिट ज़्यादा है रिवाइज़ करने के लिए, तो ये है। चलो ठीक है बेटा, करो तैयारी अच्छे से।